कुमार गौरव का भी रुख कर लेती हूँ, थोड़ा BJP की रणनीति समझने की हम कोशिश कर रहे हैं। आ, कुमार गौरव, BJP की रणनीति क्या है? क्योंकि क्षेत्रीय जो छत्रप हैं, जो राज्यों की पार्टियाँ हैं, वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, तो जाहिर सी बात है BJP की कोशिश होगी कि Congress के साथ ये क्षेत्रीय छत्रप ना जा पाएं।
देखिए विपनेश, जाहिर तौर पे BJP की लगातार ये प्रयास रही है और जाहिर तौर पे आप जब से आपने एक चीज़ गौर किया होगा, जब से अमित शाह अभी जेपी नड्डा राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इससे पहले तीन साल के करीब पहले तक अमित शाह राष्ट्रीय अध्यक्ष थे और उन्हें चुनावी चाणक्य कहा जाता है। चुनावी चाणक्य की संज्ञा उन्हें इसी वजह से दी गई क्योंकि आज जो बात शशि थरूर कर रहे हैं वो काम BJP 2014 से कर रही है। 2014 में BJP के साथ 16 क्षेत्रीय दल थे, 16 दलों का गठबंधन था, लेकिन 2019 जो अमित शाह के नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया था उस दौरान 38 क्षेत्रीय दलों के साथ BJP का गठबंधन था, जिसमें से कि मात्र 20 दल ही चुनावी मैदान में थे। 18 दल बिल्कुल छोटे थे, ब्लॉक स्तर के दल थे, किसी इलाके के दल थे जो उनकी वहाँ पे ज़्यादा मजबूत स्थिति थी और BJP ने 110 सीटें अपने सहयोगियों के लिए छोड़ा भी था। आपको याद होगा जब बिहार में गठबंधन हुआ था या शिवसेना के साथ जो गठबंधन था उसमें BJP ने अपनी जीती हुई जीती हुई सीट भी छोड़ी थी। तो कुल मिलाकर अड़तीस दलों के साथ गठबंधन जो BJP ने किया था, आप बिहार से देखिए जनता दल जनता दल यूनाइटेड यानी नीतीश कुमार की पार्टी, जिसे अब कहा जाता है कि हर दो साल तीन साल पे वो अपना सहयोगी बदल देती है, उसके साथ जब BJP चुनाव लड़ी थी तो वहां पे अपनी जीती हुई सीटें भी उनको दी थी। ये एक त्याग किया था पार्टी ने। इसके अलावा आप महाराष्ट्र जाइए, शिवसेना के साथ खट्टे मीठे अनुभव थे उस वक्त, उस वक्त भी वहाँ भी कुछ ऐसी सीटें BJP ने छोड़ी थी। हालांकि शिवसेना बड़ी पार्टी थी, बड़ा दल थी वहाँ के हिसाब से, उनके लिए भी जीती हुई सीट छोड़ी थी। तमिलनाडु चले जाइए जहाँ BJP का बहुत कुछ नहीं है, लेकिन तीन दलों के साथ गठबंधन था। केरल जहाँ BJP के कार्यकर्ता के नाम पे बहुत कम लोग आपको भगवा झंडा लिए दिखेंगे, वहाँ आठ राजनीतिक दलों के साथ, छोटे छोटे ब्लॉक्स में जो दल है उनके साथ गठबंधन है। नॉर्थ ईस्ट का गठबंधन आपने देखा, अभी तीन राज्यों का जो चुनाव आया, तो BJP की जीत की वजह ये रही है, जरूरी नहीं 303 जो सीटें BJP को आई थी 2019 में, पिछले 2014 के मुकाबले ये बढ़ी थी। तो आप सोचिए सिर्फ वो BJP का ही वोट नहीं था, ये जो तमाम गठबंधन छोटे दलों से किया, इसमें से 17-18 ऐसे दल थे जिन्हें लोकसभा चुनाव से कोई लेना देना नहीं था, उन्हें उन्हें क्षेत्रीय स्तर पर सीटें चाहिए थी, जब विधानसभा चुनाव हो तो उनको उनके साथ गठबंधन BJP करे, इस लिहाज से वो साथ आए थे और 303 सीटें BJP को मिली थी। तो कहीं ना कहीं छोटे जो चंक्स होते हैं उसका बहुत सहयोग BJP को चुनाव में मिला है। और ये जो अब बात शशि थरूर कर रहे हैं या तमाम राजनीतिक पार्टियां कर रहे हैं, वो BJP की जो रणनीति है उसको समझते हुए मेरे ख्याल से ऐसा लगता है कि वो अब आगे आए हैं कि छोटे दलों के साथ गठबंधन कीजिए, क्योंकि उनकी बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षा नहीं होती, बहुत बड़ी आइडियोलॉजी नहीं होती, इसलिए आपको उनके साथ जाने में या या उनको आपके साथ गठबंधन करने में बहुत ज़्यादा समस्या नहीं होती। रही बात अभी की, 2019 के बाद कई सारे ऐसे दल थे, जैसे पंजाब में शिरोमणि अकाली दल, वो BJP से अलग हुई, आपको याद होगा टीडीपी याद होगा, हालांकि वो पहले अलग हुए थे लेकिन टीडीपी पहले साथ थी। अब जो चर्चा चल रही है उसके मुताबिक ये है कि तेलंगाना में जब विधानसभा चुनाव होने के बाद टीडीपी से भी लोकसभा चुनाव के वक्त गठबंधन BJP कर सकती है।
जी।
इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट में तमाम गठबंधन दल हैं, साउथ में भी लगातार गठबंधन का प्रयास BJP कर रही है। और जो पार्टियां BJP से अलग हुई है, BJP की एक और स्ट्रेटजी है, जो पार्टियां BJP से अलग हुई, जैसे शिवसेना उनसे अलग होकर वहां महाराष्ट्र में सरकार बनाई, शिवसेना टूट गई, दो हिस्सों में आ गया और एक बड़ा चंक अभी भी एकनाथ शिंदे के साथ मिलकर वहां सत्ता में है और केंद्र सरकार के साथ है।
हम्म।
बिहार में लोक जनशक्ति पार्टी देखिए, लोक जनशक्ति पार्टी टूटी, उसका एक बड़ा धरा एक तरह से आप कह सकते हैं कि केंद्र सरकार के साथ है। चिराग पासवान के चाचा पशुपति पारस केंद्र में मंत्री और कई सारे सांसद उनके साथ हैं। लेकिन अब प्रयास ये BJP कर रही है कि 2024 के लिहाज से जो क्षेत्रीय दल है यानी कि चिराग पासवान की पार्टी लोग उसको दोनों चाचा और भतीजे को साथ ले आया जाए। जेडीयू BJP से अलग हुई, जेडीयू में भी एक धड़ा टूटा है, उनके पास विधायक नहीं है, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा अलग हुए हैं और इस, इस, इससे पहले जो केंद्र में मंत्री थे आरसीपी सिंह वो भी अलग हुए हैं। तो कहीं ना कहीं एक मैनेजमेंट BJP करने का प्रयास कर रही है कि जो तमाम छोटे दल हैं उनके साथ गठबंधन तो करो, क्योंकि उसी वही जीत की गारंटी होती है छोटे दल, और जो छोटे दल आपके साथ या जो क्षेत्रीय दल आपसे दूर जा रहे हैं उनकी पार्टी में अगर टूट होता है तो उसको तोड़ दो, उसका एक हिस्सा अपने साथ ले आओ, यानी पूरा नुकसान आपको ना हो, आपको लाभ मिलता रहे।
जी कुमार गौरव,
तो कुल मिलाकर BJP भी इसी प्रयास में है कि जिस तरह से 38 दलों का गठबंधन 2019 में था एनडीए के साथ, उसी तरह इस बार भी 24 में भी उससे भी बड़ा गठबंधन, क्षेत्रीय आकार, बिल्कुल छोटे पार्टियां हो, एक पॉकेट में उनका वर्चस्व हो, उनको भी साथ लाओ, क्योंकि यही जीत की गारंटी है।
ओके,
और अब Congress पार्टी अगर उस लाइन पे चलती है, अभी ये विचार आया है शशि थरूर की तरफ से, अगर आ, साथ अगर Congress पार्टी इसे फॉलो करती है तो जाहिर तौर पर BJP का जो खेमा है उसमें भी वो सेंध लगाने का प्रयास करेगी।
बिल्कुल कुमार गौरव,
हालांकि अमित शाह लगातार काफी पहले से बातचीत कर रहे हैं छोटे दलों के साथ, उत्तर प्रदेश में राजभर के साथ भी वो बातचीत कर रहे हैं जो कुछ समय पहले तक समाजवादी पार्टी के साथ है। तो देखना होगा ये जो खींचतान मचेगा छोटे दलों को अपने साथ लेने की, उसमें कौन जीतता है और जो जीतेगा उसी के हाथ में 24 की कुंजी होगी। जी।
बिल्कुल कुमार गौरव, आप सही कह रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.